कोल्ड करेंट को मेमराइज करने का बेस्ट ट्रिक जो है वो देखते हैं वैसे तो कोल्ड करेंट जो है वो मूब करता है पोल से एक्वेटर की तरफ और जो वाम करेंट है वो एक्वेटर से पोल की तरफ मूब करता है लिस्ट आफ कोल्ड करेंट पहले लिस्ट देख लेते ह में कौन कौन कॉल्ड करेंट होते हैं ऊसके बाद उसके सॉड़् फ़र्म… हम बल्ट एंट पूरी घुल ब्रन करेंट, किरयल और ओषिो करेंट, कालिफोणिया करेंट, लैबराड़र करेंट , एस्टर्न- अब निमानिक्स देखते हैं कोल्ड करेंट के पैसिफिक उशन में जो कोल्ड करेंट उसका निमानिक्स है पी उसी जहां पर पी का मतलब है पेरुबियन करेंट O का मतलब है O issue current and C is California current and Atlantic Ocean के जो South Farm है वो CFL electronic pulse CFL EB जहां पे C का मतलब है Canary current, F Falkland current, Labrador current E String Greenland current and B Pangula current अब आता है Indian Ocean में जो South Farm बनाया है NSSW जहां पे N का मतलब होता है North East Mention current, S for Somali current and S for South Indian Ocean current and W for Western Australian current अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपना feedback देंए Thank you so much